नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल divyaastro में और मैं हूं आपके साथ दिव्या। आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगी आमलकी एकादशी 2021 व्रत के बारे में। देखिए, जो आमलकी एकादशी का व्रत होता है वह हर वर्ष फागुन शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि के दिन रखा जाता है और इस आमलकी एकादशी को Rangbhari Ekadashi के नाम से भी जाना जाता है। मैं आपको सबसे पहले अपने इस वीडियो में ये बताना चाहूँगी कि इस वर्ष 2021 में आमलकी एकादशी किस दिन पड़ रही है। तो इस साल यह जो व्रत है वह 25 मार्च 2021 को रखा जाएगा। इस दिन भगवान विष्णु की तो पूजा की जाती जाती है, साथ ही साथ आंवले के पेड़ की भी पूजा करने का विधान होता है। हिंदू मान्यताओं में ekadashi vrat का आप सभी जानते हैं कि बहुत ज़्यादा महत्व है। आमलकी ekadashi vrat का शुभ मुहूर्त इस प्रकार है। एकादशी तिथि का प्रारंभ 24 मार्च 2021 को सुबह दस बजकर तेईस मिनट पर हो रहा है और एकादशी तिथि का जो समापन है वह 25 मार्च को सुबह नौ बजकर सैंतालीस मिनट पर हो रहा है और ekadashi vrat का जो पारण का समय है वह 26 मार्च 2021 को सुबह छः बजकर अठारह मिनट से आठ बजकर इक्कीस मिनट तक है। अब मैं आपको इस व्रत का महत्व बताती हूँ। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार ऐसा माना जाता है कि फागुन शुक्ल पक्ष की एकादशी के दिन भगवान विष्णु के साथ आंवले के पेड़ की भी पूजा की जाती है। ऐसी मान्यता है कि सृष्टि की रचना के समय भगवान विष्णु ने आंवले को पेड़ के रूप में प्रतिष्ठित किया था, इसलिए आंवले के पेड़ में भगवान विष्णु का स्थान माना गया है। आमलकी एकादशी के दिन आंवले के वृक्ष के नीचे बैठकर भगवान विष्णु का पूजन कीजिए। आपको इस व्रत को रखने से मोक्ष की प्राप्ति अवश्य होगी। साथ ही साथ इस व्रत को करने से और भी बहुत से लाभ प्राप्त होते हैं। ऐसा माना जाता है कि इस व्रत को रखने वालों को माँ लक्ष्मी का भी आशीर्वाद मिलता है। साथ ही साथ मान सम्मान, अच्छा स्वास्थ्य, ज्ञान, संतान सुख, पारिवारिक सुख और मनोवांछित फल मिलते हैं। तो आप आमलकी एकादशी के दिन भगवान विष्णु के साथ साथ आंवले के पेड़ की भी पूजा अवश्य करें। इस दिन आप अपने सामर्थ्य के अनुसार दान पुण्य भी जरूर करें, तो इस व्रत का संपूर्ण फल भी आपको अवश्य मिलेगा। यदि आज का मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। साथ ही साथ यदि आज आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि आपको मेरे इस चैनल पर व्रत और त्यौहार के अलावा और भी अन्य ज्योतिष से संबंधित रोचक जानकारियाँ समय-समय पर मिलती रहती हैं। धन्यवाद।